Hello guys, welcome to my YouTube channel. Guys, अभी तक मैंने आपको फैशन डिज़ाइनिंग से और वेस्ट मटेरियल और कई टॉपिक पे आपको वीडियोस अपनी सेंड करी हैं और आज जो मैं वीडियो बना रही हूँ वो है salaadmaking के ऊपर। बहुत ही सिंपल तरीके से ऑर्डिनरी आपके पास घर में जो सामान है उससे आप बना सकते हैं। एक इसके लिए आप एक cucumber लें, स्ट्रेट cucumber लें, नाइफ लें और स्कूपर और ग्रीन चिली एंड लौंग एंड टूथपिक, ये सब सामान गाइस आपको चाहिए। उसके अलावा आप जो salad में जो आप अनियन या टोमेटो या और जो भी यूज़ करना चाहते हैं वो तो आप यूज़ करेंगे ही, बट अभी हम खीरे की बोट बनाएंगे। उसके लिए cucumber को पहले हम थोड़ा सा नीचे से बैलेंस करने के लिए हल्का सा कट करेंगे जिससे ये स्ट्रेट खड़ा रह सके। उसके बाद हमने इसको मिड पोर्शन से थोड़ा साइड होके कट करना है और थोड़ा ये पॉइंट छोड़ के इधर पूरा कट नहीं करना है और इतना पोर्शन छोड़ के एक और लाइन कट करनी है। हाफ से थोड़ी ज़्यादा करनी होती है हमें ये लाइन। और अब हम इस टाइप से इसे ऐसे कट करेंगे केयरफुली कि हमारी वो जो सेंटर में हमने जो पॉइंट बनाया वो कट ना हो। इस टाइप से सेम चीज हम यहाँ भी अप्लाई करेंगे। इस चीज का हमने ध्यान रखना है कि हमारी वो सेंटर लाइन कट ना होने पाए और केयरफुली हम इस टाइप से कट करेंगे। और अब हम इसको हटा के अब हमने इसके अंदर का ये जो पोर्शन है इसको बेयर करना है, खाली करना है। इसको हम स्कूपर की हेल्प, जो आपका ये देसी घी में स्पून होता है उसी को ले सकते हैं आप। अब इस टाइप से हम इसको जो ये इसका अंदर का पोर्शन है उसको हम खाली कर रहे हैं। थोड़ा सा आपको स्पून को राउंड जब हम घुमाएंगे तो ये इजीली बाहर निकल आएगा। और इस टाइप से हमने इसको पूरी साइड से सब तरफ से कोशिश करना है कि हमारा खाली हो जाए, क्योंकि हमने इसे बोट की शेप देनी है गाइस। सेम चीज अब हम इधर भी करेंगे। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप स्पून की बैक साइड से भी इसको खाली कर सकते हैं इस टाइप से। जो इसका इंटरनल पोर्शन है जो cucumber का, उसे हमने इस टाइप से रिमूव करना है।
और उसको आप गाइस फेंके ना, उसे आप खा सकते हैं, उसे इस टाइप से यूज़ कर सकते हैं कि केवल हम डेकोरेशन का जो सामान है उसमें से जो निकल रहा है उसे हम अपने खाने में यूज़ कर लें, उसे वेस्ट ना करें गाइस। और इस टाइप से आप देख रहे हैं कि मैंने ये इसको इस टाइप से रिमूव करने की कोशिश कर रही हूँ। और अब ये जो इसका सेंटर का पोर्शन है इसको भी हम स्पून की हेल्प से ही रिमूव करेंगे इस टाइप से। अब ये पूरा हमारा खाली हो गया है। अब ये बोट की शेप गाइस देख रहे होंगे आप कि ये बोट की शेप बन गई है। अब हमने इसके कॉर्नर पे डिज़ाइन बनाना है, उसके लिए हमने एक साइड से वी शेप में कट करना है और सेकंड टाइप से भी इस टाइप से ये हमारा पीस कट हो जाएगा। इसके लिए आप एक अलग पहले पीस जो cucumber का होगा उस पर थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लें, जिससे जब आप उस पर बनाएं तो डायरेक्ट आपका वो ख़राब ना होने पाए। आपने जो बोट शेप की cucumber कट करी है इस टाइप से। और अब हम इसको डायरेक्ट बोर्ड पे कट करने की कोशिश करेंगे। थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत तो ज़रूर पड़ेगी और आप पहले रफ पे कर लें, साइड में किसी cucumber पे या कोई कैरेट है या कुछ भी इस टाइप पे आप प्रैक्टिस करते रहें और उसके बाद इससे इस टाइप से हम बनाने की कोशिश करेंगे और ऐसे पूरा ये हम शेप देते जाएंगे। पूरी cucumber की बोर्ड जो है उसको हमने इसी टाइप से कट करके बनाना है। और अब ये हम एक इसके अंदर आदमी बनाएंगे बैठा हुआ जो बोट चलाएगा, उसके लिए हम ये पीस को कट करेंगे इस टाइप से। उसको थोड़ा हमने एडजस्ट करना है कि जो वो बोट में बैठेगा तो हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं लेना है, उसको थोड़ा हम साइज़ इस टाइप से शेप देके और उसको थोड़ा पतला भी करेंगे और इतनी भी स्पेस छोड़ेंगे कि पीछे हमने टूथपिक लगानी है। अब ये थोड़ा हम एडजस्ट करके देखेंगे कि उसको पतला या मोटा कुछ भी करना है वो हम कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इस टाइप से ये बोर्ड में बैठने लायक हो गया। इसको हम टूथपिक से अभी बिठाएंगे। उसके बाद हमने इसमें ये लॉन्ग से आईज बना दी हैं। अब ये हम इसका लिप्स बनाएंगे। इसके लिए मैंने चुकंदर का छोटा सा एक पीस कट करके और इसके ये साइज़ का हल्का सा कट करके, ये थोड़ा आइडिया आपके लिए, आपको इसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। थोड़ा सा आइडिया के लिए मैं आपको बता रही हूँ। आप इसका जो लिप्स बनाएंगे उसके लिए अगर आपके पास कैरेट है, टमाटर है या चुकंदर है, कुछ भी ऐसे जो थोड़ा रेड सा और चुकंदर थोड़ा डार्क लग रहा है, इसको मैं बाद में अभी ये कलर छोड़ेगा तो बाद में मैं इसको हटा दूंगी, लेकिन अभी मैंने इसके कलर के लिए इसको यहाँ पे लगा दिया है। और अब इस टाइप से ये करके, और अब मैं इसकी नोज़ में भी सेम चुकंदर का एक पीस कट करके लगाऊंगी और इस टाइप से यह हमने इसके हाथ भी बनाए हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी हाथ भी कैसे बनने हैं उसके हैंड। और ये थोड़ा सा नोज़ के लिए हल्का सा हम चुकंदर का पीस कट करके और इस पे फिट करने की कोशिश करेंगे। और थोड़ी सी प्रैक्टिस तो गाइस ऑब्वियसली करनी पड़ेगी आपको। इस टाइप से सेट करेंगे हम। और ये मैं दोनों ही बाद में हटा दूंगी, अभी मैंने प्रैक्टिस के लिए लगाया। और इस टाइप से टूथपिक के थ्रू हम ये इसके हैंड बनाएंगे। अब देखिए ये चुकंदर हटा दिया और ये रेड रेड कितना प्यारा फेस हो गया उसका। अब हम इस जो बोटमैन है इसको बोट में टूथपिक की हेल्प से एडजस्ट करेंगे। और ये जो हमने कट बनाए थे इसके लिए हम टूथपिक से टूथपिक भी ले सकते हैं गाइस, और अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप मैचस्टिक को भी कट कर सकते हैं। और ये मैं टूथपिक को छोटे-छोटे पीस में कट कर रही हूँ, अदरवाइज़ कभी ऑल पिन भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे फिर वो खाने लायक नहीं रहेगा, तो इसलिए मैं टूथपिक को ही छोटे-छोटे पीस में कट कर रही हूँ। और आप डेकोरेशन के लिए ग्रीन चिल्ली और ये मटर या गाजर छोटी-छोटी कट करके कुछ भी आप यहाँ पे डेकोरेटिव बना सकते हैं ये बोर्ड को। इस टाइप से देखिए मैंने ग्रीन चिल्ली और मटर से इसको डेकोरेट करने की कोशिश करी है और अब इस टाइप से ही पूरा करना है। और गाइस देखिए ये कितनी सुंदर बोट और बोटमैन तैयार हो गया है। और आप इसी टाइप से घर में अपना बना सकते हैं, बहुत ही इजी है। और अगर आपको मेरा ये चैनल अच्छा लगा और मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम अब नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए have a good day, bye.